I R देंगे।
प्रेमचंद के कातिल को अभी तक क्यों नहीं ढूंढ पाई पुलिस?
प्रेमचंद के कातिल को न ढूंढना ये प्रशासनिक जो है कमी है और लोगों को स्पष्ट हो जाना चाहिए कि पहली पैमाइश जो सड़सठ की कार्रवाई की गई थी आर सी नाइनटीन, उसके अंदर में पैमाइश होकर के और रिपोर्ट जाती है, तो दूसरी पैमाइश की आवश्यकता क्यों पड़ी? कहीं ना कहीं राजनीतिक दबाव में उसको जल्दबाजी में दाखिल किया गया। देखिए, बुलडोजर कार्रवाई जो ड्यू प्रोसेस अपनाने के बाद होगी या नहीं होगी वो तो अलग विषय है। बेदखली की कार्रवाई निश्चित जो होती है वो होनी चाहिए अगर वो सरकारी ज़मीन में माना जाता है, लेकिन पैमाइश जो हुआ है जिसमें इनकी ओछी राजनीति को देखते हुए जो चाहिए थी, साथ ही साथ इसके बहुत सारे सिद्धांत होते हैं। मैंने उसकी कॉपी लगाया था कि कम से कम दो सिवानी पत्थरों के साथ में इसकी पैमाइश करें, लेकिन उन्होंने इस तरीके का कोई काम नहीं किया।
जी
उनका कहना है कि प्रशासन का आदेश है और हमारे कार्य में हस्तक्षेप न करें। मैंने कहा हस्तक्षेप नहीं होना है, लेकिन आपको नियमों नियम संगत बातें बताना जरूरी है।
जी जी।
आपको जैसा करना है वैसा करिए, फील्ड बुक में अपनी आपत्ति पर प्रस्तुत करेंगे।
यानी प्रशासन के दबाव को वजह से की चीज किया जा रहा है या फिर जो है कि वो अवैध जमीन है ये वो आप?
नहीं नहीं, देखिए, अवैध ज़मीन तो मानी जाती तब जब वो, वो अब इसकी रिपोर्ट बहुत पहले आई होती है।
हाँ
वो मकान बने पचास सौ वर्ष हो चुके हैं, पचास सौ वर्ष से बना हुआ है, तीस पैंतीस साल हो गए हैं किसी और, जैसे वो तीन चार टुकड़ों में है, तो वो पचास सौ वर्ष, तीस सौ वर्ष और बारह पंद्रह वर्षों से ही बनी हुई है।
हाँ।
इसके बावजूद एक दिन के अंदर में ये सड़सठ की कार्रवाई करना जो अपने आप में अवैध है। जब पूर्व लेखपाल कानूनगो को इस चीज़ का आज तक ज्ञान नहीं हुआ तो एक दिन में कैसे ज्ञान हो गया
लेकिन राजस्व की टीमें कह रही थी जो भी हो रहा है निष्पक्ष हो रहा है, इसमें न्याय मिलेगा,
है? अरे निष्पक्ष कैसे होगा? आप फोटोकॉपी, मैं बता रहा हूँ कि जरीबी लाइन चलाने के लिए जरीब की आवश्यकता होती है, उसके साथ में किलो की आवश्यकता होती है।
क्योंकि आप मौके पे मौजूद थे और हम्म जी जी
कील बिल्कुल नहीं थे कि एक जरीब से दूसरी जरीब के बीच में कौन कौन से कीले आई हैं। दूसरी चीज़ की फोटोकॉपी वाले नक्शे से नापी होती नहीं है, इनके द्वारा फोटोकॉपी वाली नक्शों से जो है नापी किया गया, जो बिल्कुल अवैध है। तीसरी चीज़, खड़ी फसल में नापी करना अपने आप में असंवैधानिक और अवैधानिक है, और जितने लोगों की फसल में गुजरे हैं उनकी फसल को जो नुकसान हुआ ये क्षतिपूर्ति कभी जीवन में नहीं दे सकते।
ये इतने जल्दीबाजी करने की क्या जरूरत है?
जल्दबाजी का एक ही मकसद है कि अपनी राजनीतिक जो है रोटियां सेकना है किसी विशेष वर्ग के दबाव में।
सर जी, सत्य प्रकाश दुबे का जो कातिल था वो पकड़ा गया, लेकिन प्रेमचंद को किसने मारा अभी तक पता नहीं चल पाया।
ये सरकार की नाकामियां हैं कि जो prem chand yadav के हत्यारे को नहीं खोज पाई है।
जी
और आज जानकारी मिली है कि उनके फैमिली से कोई जेल में मिलने गया था और जो F I R Premchand Yadav की ओर से किया गया है अनिरुद्ध यादव, वो एफ I R उनके द्वारा नहीं दी गई है। प्रशासन ने, पुलिस और प्रशासन दोनों ने मिलकर वो एफ I R जो गलत है।
सर, क्या बुलडोजर बुलडोजर कार्रवाई हो सकती है?
देखिए, बुलडोजर कार्रवाई जो ड्यू प्रोसेस अपनाने के बाद होगी या नहीं होगी वो तो अलग विषय है। बेदखली की कार्रवाई निश्चित जो होती है वो होनी चाहिए अगर वो सरकारी ज़मीन में माना जाता है, लेकिन पैमाइश जो हुआ है जिसमें इनकी ओछी राजनीति को देखते हुए जो दबाव में प्रेशराइज हुए हैं, मुझे नहीं लगता है कि वो सरकारी ज़मीन पर है।
सर, एक बार पहले भी पैमाइश हो गई थी।
पहले पैमाइश के दूसरे पैमाइश कुछ अंतर आया है?
अच्छा, लोगों को स्पष्ट हो जाना चाहिए कि पहली पैमाइश जो सड़सठ की कार्रवाई की गई थी आर सी नाइनटीन, उसके अंदर में पैमाइश होकर के और रिपोर्ट जाती है, तो दूसरी पैमाइश की आवश्यकता क्यों पड़ी? कहीं ना कहीं राजनीतिक दबाव में उसको जल्दबाजी में दाखिल किया गया।
और उसको दूसरी परिपुष्टि दिखाने के लिए दोबारा फिर गैर कानूनी तरीके से इसको पैमाइश किया, जो गलत है।
प्रेमचंद यादव की पत्नी तहसील आई हुई थी, क्या उनसे बात वार्तालाप
अगर आपके नज
नहीं नहीं, प्रेमचंद यादव की पत्नी को तहसील बुलाया नहीं गया था, उनका अकाउंट खोलना था, तो अकाउंट खोलने के लिए उन्हें रुद्रपुर बुलाया गया, वापस उनको बुला करके इनके घर पे ही अकाउंट खुलवा दिया
हुआ? अच्छा,
अगर
गया।
सर, उनका मकान कब का, कितना दिन हो गया उनका मकान बने वहाँ पे?
आपके न,
मकान बने जो है, देखिए वो रिटायर्ड फौजी का मकान है।
जी
राम भवन यादव पुत्र राम कुमार यादव जो है रिटायर्ड फौजी हैं। उसमें कुछ हिस्सा उनके नौकरी के पीरियड में ही मकान बनाया गया था, कुछ हिस्सा रिटायरमेंट के लास्ट पीरियड में बनाया गया और कुछ हिस्सा जो है बाद में बनाया गया था।
अगर आपके नज़र में एक गलत पैमाइश हुआ है तो इसके लिए अपील कर सकते हैं ना आप लोग?
अपील नहीं, ये तो प्रोसेस है, सड़सठ की कार्रवाई है। अब ये अपना फीडबुक लगाएंगे, उसमें हम अपनी आपत्ति प्रस्तुत करेंगे, जिसमें जिसने ये फीडबुक बनाया है उसका बयान होगा, क्रॉस एग्जामिनेशन होगा, हमारे एविडेंसेस लीड होंगे, उसके बाद कार्रवाई होगी।
अगर अवैध जमीन है, अवैध जमीन में अगर कोई मकान बनाया है तो क्या वो, वो जमीन ट्रांसफर हो सकता है किसी और पे?
कितने लोग बोल रहे हैं कि दुबे जी का लड़का ही मर्डर किया है।
देखिए कुछ प्रक्रियाएं हैं, एक्सचेंज का एक है राजस्व संहिता में, एक्सचेंज करके उस ज़मीनों को जो है ट्रांसफ़र किया जा सकता है।
सर, सुनने में आया कि दुबे जी का लड़का ही मर्डर करके सुबह भाग गया।
देखिए सुनने में नहीं आया है, जहाँ
कितने लोग बोल रहे
नहीं, वहाँ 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 के गांव के लोग कुछ लोग कह रहे हैं।
तक मुझे जहाँ तक मुझे उनके जो पीड़ित परिवार है उनसे जानकारी मिली है कि इसके अंदर में जो देवेश दुबे हैं ये इनका सबसे बड़ा अहम रोल है। इसके साथ साथ दो तीन और लोग हैं जिनके नाम आजकल में हम पता करके एफ I R दर्ज कराएंगे। और जो एफ I R प्रशासनिक दबाव में और किसी का अंगूठा लेकर या दस्तखत करा के जो कराया गया है, जो आज हमें जानकारी मिली है, उनके मामा जेल गए थे और पता चला है कि वो उनकी ओर से एफ I R नहीं दिया है।
सर, प्रेमचंद प्रेमचंद के कातिल को अभी तक क्यों नहीं ढूंढ पाई पुलिस?
हम नया एफ I R देंगे। प्रेमचंद के कातिल को न ढूंढना ये प्रशासनिक जो है कमी है और ये राज्य सरकार की बहुत बड़ी कमी है।
क्या प्रशासन पकड़ना नहीं चाहती उस कातिल को?
प्रशासन किसके दबाव में नहीं पकड़ना चाहती है या अपने लॉ एंड ऑर्डर में फेल हो चुकी है, ये तो जवाब आपको स्पष्ट रूप से दिख ही रहा है कि प्रेमचंद यादव की हत्या के बावजूद का
आज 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 पैमाइश होना था और तमाम समर्थक वहाँ मौजूद थे। आ, ऐसा क्या जरूरत पड़ा जो लाठीचार्ज करना पड़ा या लोगों को भगाना पड़ा?
लाठीचार्ज भी हुआ कुछ लोगों पे।
लोगों को भगाने का उनके विचार में एक ही महत्व है कि अगर लोग न देखें और चुपके चुपके कार्रवाई कर दी जाए तो ज़्यादा बेटर उनके लिए होगा। ये तो स्पष्ट रूप से दिख रहा है।
जिले कप्तान भी आ गए थे और जो है कि तमाम ऐसे समर्थक जो खेतों में भागने भागने को मजबूर हो गए।
समर्थकों को भगाना ये हर जगह पर होता है, लेकिन ये विशेष वर्गों के साथ नहीं होता है।
सर जी, प्रेमचंद प्रेमचंद यादव के परिवार से मीडिया वालों को मिलने नहीं दिया जा रहा है, क्यों?
इसमें दो लोग का पैर टूट गया, भगदड़ में दो लोग का पैर टूट गया है। पुलिस वाले ने थोड़ा भी सहायता नहीं किया उन लोगों को।
नहीं, मैं समझा नहीं सवाल, अब बताएं।
प्रेमचंद यादव के परिवार से मिलने नहीं दिया जा रहा मीडिया वालों को।
प्रेमचंद यादव को मीडिया वाले से मिले नहीं।
उनके फैमिली में किसी परिवार से मिलने नहीं दिया जा रहा है।
तो प्रेमचंद यादव की फैमिली से ना मिलने दिया जाना, ये प्रशासन जो है अपने मंशा को पूरा करना चाहता है और सच्चाई को बाहर नहीं लेने लाने देना चाहता है। जहाँ तक मेरी परिवार से बात हुई है तो जो सच्चाई वो यहाँ जो दिखाया जा रहा है उससे बिल्कुल विपरीत है।
सर, एक सवाल और, आज उनकी पत्नी
सर, कुछ लोगों को कुछ लोग
क्या क्या
प्रेमचंद सर
वहाँ पे आर्थिक आर्थिक
सच्चाई क्या है?
प्रे, प्रे,
विपरीत में अगर देखा जाए तो क्या सच्चाई है, मतलब उसका डिफिनेशन क्या होगा?
मदद करने के लिए गए हुए थे।
देखिए सच्चाई क्या है ये आपको कुछ समय बाद जो है पता चल जाएगा, कुछ इंतजार करिए, वो सारी सच्चाई जाएगी।
प्रेमचंद यादव की पत्नी को आज शायद तहसील में लेकर गए थे
नहीं, अकाउंट खुलाने के लिए, अकाउंट खुलाने गए थे।
अकाउंट खुलवाने के लिए ले गए थे।
अकाउंट
सर, कुछ लोग आर्थिक
ये
खुलवाने के लिए।
मदद कुछ कुछ लोग आर्थिक
अकाउंट किस लिए किस पर्पज पे है?
क्या क्या
का एक
वहाँ पे गए हुए थे, उनको आर्थिक मदद भी नहीं करने दिया गया है।
लग रहा है, मतलब न्याय मिल जाएगा?
देखिए, आर्थिक मदद के लिए अकाउंट खोला गया है
अकाउंट बंद कर दिया गया जो पुराना उनका।
हाँ,
उनसे मिल करके घर पे कुछ लोग आर्थिक मदद करना चाह रहे थे तो उनको नहीं करने दिया गया।
और कुछ ही दिनों में उनका जो गूगल पेमेंट है, चाहे जी पेमेंट, जो जो भी पेमेंट होते हैं वो मोड खोल
कल कल उनका जो है अकाउंट
कोई
दिए जाएंगे और
आपको मिल जाएगा
मिलने उन लोग उन लोगों से
सबके पास पहुंच जाएंगे।
व्हाट्सएप
मिलने ही नहीं दे रहा तो कहाँ से कोई करेगा?
नहीं नहीं, ये सारी चीज़ें आपको जो अवेलेबल हो जाएगी। हो सकता है वो हमारे मार्फत जो है वायरल कर दिया जाएगा, यहाँ से लेकर लखनऊ, लखनऊ से लेकर दिल्ली तक सभी के पास चला जाएगा।
सर लेकिन उनके घर तक जाने नहीं दिया जा रहा।
घर तक ना जाने दिया जाना, ये तो आपको स्पष्ट रूप से दिखना चाहिए कि प्रशासन जो है अपने मकसद को पूरा करना चाहती है और जो असली हत्यारा है उस व्यक्ति को ये नहीं सामने लाने देना चाहते हैं।
तानाशाही है और क्या, तानाशाही है।
मीडिया को देखिए, मीडिया जो है संविधान का एक चौथा अंग है जो स्वतंत्र रूप से निष्पक्ष निष्पक्ष अपनी पत्रकारिता करता है। और मेरा पत्रकारों से एक अनुरोध है कि ये बार बार जो है प्रेमचंद की मकान इससे उसको धूमिल ना करें। वो रिटायर्ड फौजी राम भवन यादव पुत्र राम कुमार यादव की मकान है जिसे खून पसीने की कमाई है। और मेरे हिसाब से जो अपने जीवन भर राज्य सरकार और देश की सेवा किया हो उसकी मकान तोड़ना उचित नहीं है।
जब पैमाइश जब पैमाइश हो रहा था आपने तब काफी सवाल आप उन्होंने उनसे किए थे, जो भी अधिकारी वहाँ मौजूद थे, क्या लगता है जवाब दे पाए?
बेदखली के बहुत सारे तरीके होते हैं। देखिए, जो भी मैंने सवाल किया, नहीं, सवाल का जवाब वो बिल्कुल नहीं दिए हैं। उन्होंने कहा है कि हम अपने हिसाब से नापी कर लेंगे और प्रशासन हमसे कहा है कि तत्काल इसकी रिपोर्ट बनाए।
तो फिर आपको क्या ले जाने की क्या मतलब था जब आपकी बात ही नहीं समझे लोग?
हमें हाँ देखिए, हमें ले जाने का मकसद ये था कि कम से कम प्रतिपक्षी वहाँ खड़ा रहे, अगर उसको देखना देखे ना देखना, वो केवल हमको मूक बधिर करना चाहते थे। लेकिन हमने अपनी आवाज़ उठाया और इन बातों को जो है अपनी आपत्ति के अंदर प्रस्तुत करेंगे।
सर क्या पैमाइश आज सही तरीके से हुई है?
पैमाइश अवैधानिक तरीके से की गई है और इसमें न ही धारा बीस राजस्व संहिता उत्तर प्रदेश जो है रा, राजस्व संहिता उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता दो हज़ार छह इसका अनुपालन कहीं नहीं किया गया है।
वकील साहब एक मिनट इधर आइए। धन्यवाद। हमारे साथ एडवोकेट प्रेम यादव के एडवोकेट थे और साथ में पैमाइश हो रही थी और।
अरे सर जी रुक जाइए थोड़ा सा, बात बात तो बात तो।